बाड़रा हलका जो है वो दादरी तो नानी होगी और बिवानी जो है वो दादी होगी जो माँ है वो बिल्कुल खाली बैटी है तो आप प्रियसी सेंटर को सर अपड्रेड करके और इस माँ को कुछ दे दो क्योंकि यह हलका जो है 112 गाउं का इतना पड़ा हलका है और मुझे लगते है पूरी कॉंसिस्वेंसी में शायद बाड़रा सबसे बढ़ा हलका है तो आप ये नानी दाती से पीछा छुडवा के हमारा और इस माँ को कुछ दे दो नमस्कार हरियाना विधान सभा के मानसुन सतर के आखरी दिन हलका बाड़रा विदाई का सिरीमती नेना चोटाला ने बाड़रा में पीछियों को अपगरेड करने की बात कही है इसके अलावा उन्होंने ओवर्लोडिंग तरकों वे टूटी हुई सडकों के बारे में भी कहा सुनिए सर मैं बाड़रा के लिए पीछियों सेंटर के लिए कहूंगी कि बाड़रा हलका जो है वो 112 और 115 गाउं का बहुत बड़ा हलका है तो मैं स्वास्ते मंतरी जी से कहूंगी कि मैं पहले भी 5 साल आप से जब हम अपोजिशन में बैठे थे तो डवाली के लिए और चुटाला के लिए मैं आगरे करती रही लास्ट में आपने कुछ किया तो बाड़रा के लिए मैं कहूंगी कि बाड़रा हलका जो है और प्यए सेंटर के लिए कि जब भी कोई बिमारी हो तो या तो लोगों को दादरी बागना पड़ते हैं या बिवानी तो नानी होगी और बिवानी जो है वो दादी होगी जो मा ए वो बिल्कुल खाली बैटी है तो आप प्यए सेंटर को सर अपग्रेड करके और इस मा को कुछ दे दो क्योंकि यह हलका जो है एक सो बारा गाउं का इतना बड़ा हलका है और मुझे लगते है पूरी कॉंसिट्वेंसी में शायद बाड़रा सबसे बड़ा तो आप ये नानी दाती से पीछा छुड़वा ताकि हमारा और इस मा को कुछ दे दो मुखे मंतरी जी भी बैठें तो मैं आप से भी आग रह करूंगी कि पीए सी सेंटर जो है वो बार्ड़ा में अपग्रेड करवा कि उसमें फैसिलिटीज देने का काम करें ताकि मेरी कुंसिट्वेंसी के सर लोगों को आए दिन एक त इतना बड़ा मसला है कि सड़के नहीं कि आदे पेशन्स वह रस्ते में मर जाते हैं प्रेग्नेंट लेडिज जो है उनको दादरी और बिवानी जाना पड़ते हैं तो आप जो है वो बार्ड़ा को अपग्रेड करके और यहां भी उसको एक अच्छा सा प्यासी सेंटर कोल दो ताकि लोगों को बिवानी और दादरी ना जाना